हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहित और आप देख रहे हैं ई एफ़ टी। तो दोस्तों, आज हम लोग बनाने चल रहे हैं फ़िश करी। Rohu Fish की करी बनाने चल रहे हैं हम लोग, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और बनाने में बहुत ही इजी होती है, जैसे कि आप देख रहे हैं। फ़िश करी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक के जी फ़िश ली हुई है। फ़िश को बनाने से पहले उसे बहुत अच्छी तरीके से धुलना है। धुलने के प्रोसेस में एक पॉइंट आप ये ऐड कर सकते हैं कि उसमें आप गेहूँ का आटा डालकर अच्छे से घिस के तब साफ़ करें, जिससे उसके अंदर की सारी बू निकल जाए। तो यहाँ पर मैंने फ़िश को धुल लिया है और साथ में कुछ थोड़ा नमक, थोड़ी हल्दी और लाल मिर्च ले लिया है। इन सभी मसालों को एक साथ मिक्स करेंगे। फ़िश को आप बहुत आराम से मिक्स करें, क्योंकि फ़िश जो है वो बहुत ही डेलिकेट आइटम होता है और ज़्यादा तेज़ी से मिक्स करने पर वो टूट भी सकती है। और फ़िश को पकने में जैसा कि आप जानते हैं बहुत कम टाइम लगता है। सो चूँकि हम इसमें नमक डाल दे रहे हैं और इसे नमक डालकर पहले अच्छे से मिक्स करेंगे और नमक पड़ा हुआ है इसलिए ये थोड़ी देर में फिफ्टी परसेंट तो ऐसे ही पक जाएगी नमक से। सो आपको पहले इसको अच्छे से मिक्स करना है और सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद आपको इसे ढककर लगभग आधा घंटे तक मैरिनेट होने देना है। मैरिनेट हुई फ़िश को फिर हम फ्राई करेंगे। उससे पहले हम फ़िश का मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले में तीन मीडियम साइज़ के प्याज हैं और खड़े मसाले हैं जिसमें दालचीनी, जायफल, जावित्री, काली मिर्च, ज़ीरा, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लहसुन और कुछ पिसे मसाले जिसमें पिसी धनिया, नमक, हल्दी और लाल मिर्च है। तो चलिए हम फ़िश को फ्राई करने के प्रोसेस की ओर चलते हैं। फ़िश को फ्राई करने के लिए हमने तेल गरम फ्राई करने के लिए जो पॉट हमने यूज़ किया है नॉन स्टिक है। कोशिश कीजिए कि अगर आपके पास नॉन स्टिक पॉट हो तो उसमें ही आप इसे फ्राई कीजिए, क्योंकि फ़िश जो है वो एल्यूमिनियम और लोहे की कढ़ाई में फ्राई करने से चिपक जाती है तले पे। तो अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन हो तो आप उसमें ही फ्राई कीजिए। और फ़िश को डालते समय तेल में एक बात का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि थोड़ा दूर रहें, क्योंकि फ़िश चटकती भी है। तो फ़िश को तेल में डालने के बाद दो मिनट एक साइड फ्राई करेंगे। ध्यान रखें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, क्योंकि फ़िश आप जानते हैं थर्टी टू फोर्टी परसेंट नमक डालने के कारण पक गई थी। अभी थोड़ा सा फ्राई करेंगे तो उसमें भी पक जाएगी। So two minute each side fry कर लेंगे। हमारी सारी फ़िश फ्राई हो चुकी है। फ्राइड हुई फ़िश को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे किनारे रख देंगे। सो बनाने के लिए जो मसाले चाहिए वो है करी पत्ता, मेथी और जो मैंने खड़े मसाले लिए थे उसे भी पीस लिया है और कुछ पिसे मसाले भी एक्स्ट्रा लिए हैं जिसमें है धनी, पिसी धनिया, और नमक, हल्दी, मिर्च और जो हमने प्याज, लहसुन और अदरक लिया था उसे भी मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है। सबसे पहले मेथी डालेंगे। मेथी के हल्का सा काला हो जाने के बाद मेथी को हमें हल्का सा जलाना है क्योंकि मेथी का टेस्ट इसमें आना चाहिए। तो मेथी को हल्का सा ब्लैक हो जाने के बाद इसमें हम करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ते को भी चटकने देंगे एक दो सेकेंड और करी पत्ते चटकने के बाद हम इसमें अपने पिसे हुए प्याज, लहसुन और अदरक का पेस्ट इसमें डाल देंगे। अभी हमें इसे थोड़ी देर तक स्टर करना है और स्टर करने के बाद सब सारी चीज़ें एक दूसरे में मिक्स हो जाएँ तो इसे ढक देना है। और ढकने के बाद हमें इसे पंद्रह मिनट तक ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे पड़े रहने देना है। पंद्रह मिनट बाद इसे हम फ्लेम से धीमा करके खोल लेंगे और इसे फिर से स्टर करेंगे। उस स्टर करने के बाद जो हमने पिसे मसाले लिए हुए थे, उन सारे पिसे मसालों को इसमें ऐड कर देंगे और पिसे मसालों को ऐड करने के बाद फिर से अच्छी तरीके से स्टर करना है। ज़रूरत पड़े तो एक से दो चम्मच पानी डाल दें क्योंकि मसाले इस समय सूख चुके हैं। तो हो सकता है कि मसाले तली पर चिपकें तो आ, आप एक कप या दो चार चम्मच पानी इसमें डाल दें। जब सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएँ तो अपने पिसे हुए मसाले जो आपने खड़े मसालों को पीस दिया था उसको भी इसमें ऐड कर दें। ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स करें और मिक्स करने के बाद तब तक फ्राई करें जब तक इसके किनारे, मसालों के किनारे में तेल बाहर ना आ जाए। तो जैसे कि आप देख रहे हैं तेल बाहर आ चुका है। तो अब मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब इसमें अपने हिसाब से, ग्रेवी के हिसाब से पानी डाल दें। फ़िश बनाने के बारे में जो एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, फ़िश की ग्रेवी कभी भी बहुत गाढ़ी नहीं होती। फ़िश की ग्रेवी आप मैक्सिमम पतली रखें जितनी उतनी ही अच्छी, क्योंकि फ़िश में ग्रेवी नहीं झोल होता है और वो झोल जो है वो जितना ज़्यादा पतला हो उतना ही अच्छा है, क्योंकि फ़िश करी जो है वो ज़्यादातर राइस के साथ खाई जाती है और इसकी ग्रेवी को पतला ही रखा जाता है जहाँ पर भी फ़िश बनती है जिस भी स्टाइल से। आप जो भी मोटे ग्रेवी रखते हैं उसको आप रोटी के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ नहीं खा सकते। तो फ़िश चूँकि चावल के साथ ही खाई जाती है तो आपको इसको ग्रेवी जो है वो पतली रखनी है। तो दोस्तों जब हमारा ग्रेवी उबलने लगे तो उसमें हम फ़िश डाल देंगे और पाँच से चार सात मिनट बाद हम फ़िश को उतार लेंगे। हमारी फ़िश तैयार हो चुकी है और देखिए कितनी अच्छी और delicious लग रही है। तेल भी अच्छी तरीके से सेपरेट हो गया है। सो इसको प्याज और चावल के साथ सर्व करेंगे। दोस्तों इसे आप अपने घर में बनाइए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और देखने में तो delicious लगी रही है। सो थैंक यू दोस्तों।